Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, कर्क राशि के लिए फिफ्टींथ टू ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई में रीडिंग लेकर आई हूँ। मैं आपके लिए इस बार golden star reading लाई हूँ। फाइव कार्ड्स निकाल कर आपको बताना चाहती हूँ आपके ऑब्स्टिकल्स के बारे में, आपकी डिज़ायर्स के बारे में और वो आप किस प्रकार फुलफिल करने वाले हैं। इसके लिए दोस्तों मैं कुछ कार्ड्स निकाल कर रख रही हूँ। आइए दोस्तों, मैं आपके स्टार कार्ड से शुरू करने जा रही हूँ। आपका स्टार कार्ड आपके लिए क्या आया है? We are very lucky friends. ये कर्क राशि के जातकों के लिए जो रीडिंग लाई हूँ उसमें ये मैजिशियन आपका फर्स्ट कार्ड निकला है। जो स्टार कार्ड निकला है वो यही कह रहा है आपके पास सब कुछ है, बस आप उनको यूटिलाइज करना सीख लीजिए। आपको मैनिफेस्ट करना आना पड़े चाहिए कि आप किस तरीके से अपने रिसोर्सेज को, अपने मैन एंड मटेरियल को आप यूटिलाइज करते हैं। आपके जो भी इच्छाएँ हैं वो बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से पूर्ण होंगी। बस आपको थोड़ा सा इंटेलेक्चुअली काम लेना पड़ेगा, थोड़ा सा सोच समझ कर यदि आप व्यवहार करते हैं तो आपके सारे कार्य पूरे हों। आपका जो फर्स्ट कार्ड है, ये कार्ड मैं निकाल रही हूँ, ये आपका प्रेजेंट प्रेजेंटली आपके साथ क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, आपके मन में कंफ्यूजन चल रहा है क्योंकि आप पास्ट को भी अपने साथ लेकर चल रहे हैं। तो आपसे कहा जा रहा है कि आपको कंट्रोल करना पड़ेगा, अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल करना पड़ेगा, अपने will power पर, अपनी सोच पर आपको कंट्रोल करना होगा, तभी आप अपने रास्ते में आने वाली रुकावटों को हटा सकते हैं। जो चैलेंजेस आपके सामने आ रहे हैं वो आप उनको फेस कर सकते हैं। तो प्रेजेंटली आपसे यही कहा जा रहा है कि आपको इन सब चीज़ों को लुक करने के लिए खुद पर कंट्रोल करना पड़ेगा। आपका जो ये नेक्स्ट कार्ड है, ये निकल रहा है, ये आपकी डिज़ायर्स हैं, आपकी इच्छाएं क्या हैं, आप क्या चाहते हो। दोस्तों आपका ये कार्ड तो बहुत लकी कार्ड निकला है। ये कार्ड निकला है आपका स्टार का। आपके मन में बहुत सारी आशाएं हैं, आपके बहुत सारे पर्पजेज़ हैं जो आपको सॉल्व करने हैं और इच्छाएं भी बहुत ज़्यादा हैं, तो उनको आप पूर्ण करना चाहते हैं। और ये जो कार्ड इंडिकेट करता है कि आपकी सारी की सारी इच्छाएं, आकांक्षाएं, विशेष सब पूरी हो जाएंगी। बस आपको एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखना पड़ेगा और ख़ुद को मोटिवेटेड रखना पड़ेगा। कोई प्रॉब्लम आए तो ऐसा ना हो आप हार कर बैठ जाएं, आपको हारना बिल्कुल भी नहीं है। ये जो कार्ड है, ये कार्ड आपका बता रहा है, ये जो कार्ड निकला है ये आपकी पॉसिबल ऑब्स्टिकल्स, जो भी रुकावटें आपके सामने आ रही हैं उसके लिए निकला है। दोस्तों ये आपको कार्ड देखकर ही समझ में आ रहा है कि कोई ऐसा व्यक्ति आपकी लाइफ में आने वाला है जो कि आउटसाइड पर्सन, जो कि आपकी सिचुएशन को एक दूसरे तरीके से देखकर आपको अपने कंट्रोल में ले लेगा। आप अपनी विशेष को, अपनी डिज़ायर्स को पूरा करने में खुद को बहुत ही कमज़ोर महसूस करेंगे, खुद को बहुत ही हारा हुआ महसूस करने वाले हैं। कोई बात नहीं, आपका जो स्टार कार्ड है वो तो बहुत ही अच्छा निकला है, इसलिए you will get over these obstacles. आपका ये जो कार्ड है ये बता रहा है कि आपके है, है आपके सामने क्या ऐसा आ रहा है, जो जैसे कि इस कार्ड को देखकर आपको थोड़ा सा लगा है कि आप नहीं कर सकेंगे, बट जो आपका नेक्स्ट कार्ड है ये पॉजिटिव है, आपको सक्सेस दिलाने वाला है। और ये कार्ड ये भी शो कर रहा है कि आप जो कुछ भी सोच रहे हैं वो आप, आपको एंथुजियाज्म से करना पड़ेगा, हिम्मत से करना पड़ेगा। खूब खुश होकर आप यदि आगे बढ़ते हैं तो सारी की सारी प्रॉब्लम्स, जैसे कि सूरज की गर्मी के सामने सब कुछ गर्म होकर पिघल कर निकल जाता है, उसी प्रकार आपकी समस्याएं भी आपकी ज़िंदगी से निकलने वाली हैं यदि आप अपने आप को थोड़ा सा हिम्मत में रखते हैं। हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा। आपका जो लास्ट कार्ड निकल रहा है, वेरी गुड कार्ड, कर्क राशि, आप बहुत लकी हैं, आपके सारे के सारे कार्ड्स ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड्स निकले हैं। आपका जो, जो लास्ट कार्ड निकला है, ये कार्ड निकला है आपका एम्प्रेस का। ये कार्ड तब आता है, या ये कार्ड आपको बताने वाला है कि आखिर आपको इस वीक में अब क्या आउटकम रहेगा, आपको क्या मिलने वाला है। जब ये कार्ड आता है तो ये बताता है कि आपको इमोशंस पर कंट्रोल करना है, फीलिंग्स पर कंट्रोल करना है, अपनी इंट्यूशन को सुनना है। यदि आप ऐसे करते हैं, अपनी इंट्यूशंस को सुनकर मानकर, जैसे कि आपको किसी व्यक्ति ने यदि ज़बरदस्ती ये कर लिया है तो आपको एकदम से गुस्सा नहीं होना है। अपने इमोशंस पर कंट्रोल रखकर उस सिचुएशन को समझकर यदि आप आगे बढ़ते हैं तो आपको सक्सेस ज़रूर मिलने वाली है इस वीक में। Wish you all the best friends. See you soon. Bye.